टीम क्या होता है? देखिए टीम जो है ग्रुप की तरह होता है, बस यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे जो ग्रुप मेंबर्स होते हैं, जो मेंबर्स होते हैं टीम में, उनकी स्किल्स क्या होती हैं, वो कॉम्प्लीमेंट्री होती हैं। A team is a small number of people with complementary skills who are committed to a common purpose, performance goals and approach for which they hold themselves mutually accountable. तो होता क्या है ग्रुप में क्या होता है कि सेम लेवल पे, सेम ऑर्गेनाइजेशन में, सेम डिपार्टमेंट में, सेम लेवल पे काम करने वाले ग्रुपिंग कर लेते हैं, या फिर डिफरेंट डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं लेकिन एक जगह किसी लोकेशन पे रहते हैं, दोनों एक ही जगह पे रहते हैं, तो वो लोग ग्रुप बना लेते हैं। लेकिन टीम में क्या होता है, टीम में ऑर्गेनाइजेशन टीम को डेवलप करती है और जो मेंबर्स होते हैं उनके पास कॉम्प्लीमेंट्री स्किल्स होती हैं, यानी कि जो सामने वाले की स्किल्स होंगी वो जरूरी नहीं है कि सामने वाले दूसरे वाले मेंबर के पास वही स्किल्स हों। जैसे कि क्रिकेट टीम, क्रिकेट टीम में क्या होता है तो आप देखेंगे क्रिकेट टीम में सभी के सभी बैट्समैन या सभी के सभी बॉलर्स नहीं होते हैं, वहाँ पे कोई विकेट कीपर होगा तो कोई जो है रनर होगा अच्छा, तो कोई फील्डर अच्छा होगा, कोई अच्छा कैच पकड़ होगा, कोई बॉलर अच्छा होगा, कोई स्पिनर अच्छा होगा, कोई फास्ट बॉलर होगा, कोई बैटिंग में होगा तो, अ, फास्ट बॉलर्स को अच्छे से खेल सकता होगा, कोई ऐसा बैट्समैन होगा जो स्पिन को खेल सकता होगा। तो यानी कि डिफरेंट डिफरेंट कॉम्प्लीमेंट्री स्किल्स को मिला के जब आप कोई एक, अ, ग्रुप तैयार करते हैं तो उसी को हम क्या कहते हैं, टीम कहते हैं। ठीक है, तो इनका क्या होता है, कॉमन पर्पज होता है, ये किसी न किसी गोल को परफॉर्म करने के लिए बने होते हैं। और अगर कोई हारता है, यानी कि ये टीम जब कोई ऑब्जेक्टिव अचीव करती है तो सक्सेस पूरी टीम को जाता है, और अगर कोई कहीं पे हार मिलती है तो पूरा फेलियर भी वो पूरी टीम को जाता है, यानी किसी एक इंडिविजुअल को नहीं जाएगा, पूरी की पूरी टीम को जाता है उसका सक्सेस या फेल का जो रीज़न होता है। क्लियर। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की टीम्स होती हैं। जो Definition दिया गया था ये जेनबैक एंड स्मिथ द्वारा दिया गया था। तो different different types of team होती हैं, जैसे कि पहला है फंक्शनल टीम। तो फंक्शनल टीम क्या हो गया कि यहाँ पे एक ही डिपार्टमेंट में काम कर रहे लोगों को जो है टीममेट बनाया जाता है। जैसे कि आप कॉम्प्लीमेंट्री स्किल से ध्यान रखिएगा, तो एक ही डिपार्टमेंट में काम कर रहे लोगों को सेम लेवल पे नहीं, अलग-अलग, जैसे कि एरिया मैनेजर हो गया, ब्रांच मैनेजर हो गया, और जो है, अ, किसी ब्रांच में का-, काम करने वाले एम्प्लॉय जो हो गए, इनकी एक टीम बना दी। ठीक है, जैसे सेल्स टीम की बात करें तो सेल्स मैनेजर हो गया, एरिया सेल्स मैनेजर हो गया, और जो सेल्स पर्सन है, इन तीनों की कोई, तीनों को मिला के कोई टीम बना दिया तो फंक्शनल टीम हो गया। क्रॉस फंक्शनल टीम आता है। क्रॉस फंक्शनल टीम में जब अलग-अलग डिपार्टमेंट से जो है अलग-अलग लोगों को चुनकर जो है आप टीम बना देते हैं, यानी कि एक फाइनेंस, एक एचआर, एक मार्केटिंग से उठाया और आपने टीम बना दिया, तो that is cross functional team. दूसरा है self manage team. Self manage team मतलब कि यहाँ पे क्या होता है कि जैसे फंक्शनल या क्रॉस फंक्शनल हो गए तो यहाँ पे इनका कोई ना कोई लीडर होगा जिसको ये रिपोर्ट कर रहे होंगे। लेकिन सेल्फ मैनेज टीम क्या होता है कि ये खुद ही को रिपोर्ट करते हैं, यानी कि ये टीम ऐसी होती है जिनको किसी और को रिपोर्ट करने की जरूरत नहीं होती है, ये खुद डिसीजन मेकिंग लेंगे, क्या करना है, कैसे करना है, कैसे ऑर्गेनाइजेशन को इंप्रूव करना है। तो सेल्फ मैनेज्ड या सेल्फ डायरेक्टेड टीम भी कहते हैं इसको। फिर आता है वर्चुअल टीम। वर्चुअल टीम में क्या होता है कि ये दूर दूर जो लोकेटेड होते हैं, यानी इस टीम के मेंबर क्या होंगे, दूर दूर लोकेटेड होंगे और वो जो है ऑनलाइन आपस में, अ, चीज़ों को डिसीजन मेकिंग करते हैं और टास्क को परफॉर्म करते हैं। तो वर्चुअल टीम यानी कि जहाँ पे कंप्यूटर या टेक्नोलॉजी का यूज़ करके वो लोग मीटिंग करते हैं और जो है काम को, ऑर्गेनाइजेशन की टास्क को अचीव करते हैं। प्रॉब्लम सॉल्विंग टीम, ये जो वर्चुअल टीम है, आपने कोविड के टाइम पे खासकर देखा होगा कि लोग अपने घरों में बैठ के सिस्टम का यूज़ करके जो है ऑर्गेनाइजेशन की टास्क को या अपने जॉब को परफॉर्म कर रहे होते हैं। नेक्स्ट आता है problem solving team. Problem solving team यानी कि क्या होता है कि ऑर्गेनाइजेशन में जब अचानक से कोई प्रॉब्लम आ जाती है, कोई क्राइसिस आ जाती है, या फिर सेल्स डाउन हो गया, या फिर प्रो-, जो है कोई और दिक्कत आ जाती है या फिर कोई मशीनरी परचेज करनी है, तो उस केस में जब एक स्पेशल टीम बनाई जाती है सिर्फ उस स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, तो उसको कहते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग टीम। ये एक तरीके का टास्क फोर्स भी होता है। आपने टास्क फोर्स सुना होगा, अक्सर न्यूज़ में देखते होंगे कहीं कोई घटना हो जाती है तो गवर्नमेंट जो है टास्क फोर्स बना देती है जो कि उस घटना के लिए खासकर जल्दी से रिपोर्ट सौंपती है कि क्या हुआ, कैसे हुआ, कौन दोषी था। तो वही चीज़ होगी प्रॉब्लम सॉल्विंग टीम ऑर्गेनाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। देन आता है मल्टी टीम सिस्टम। तो मल्टी टीम सिस्टम क्या हुआ कि एक ही ऑर्गेनाइज, एक ही गोल को अचीव करने के लिए या एक ही प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट टीम बन गई हैं। जैसे कि आप जो जनरली देखते होंगे कि क्या होता है, गवर्नमेंट में कि कहीं ट्रेन एक्सीडेंट हो गया तो ट्रेन एक्सीडेंट हो गया तो रेलवे का एक टीम रहेगा, पुलिस वालों का एक अलग टीम रहेगा, गवर्नमेंट की एक अलग टीम रहती है। तो यानी कि मल्टी टीम सिस्टम जहाँ पे एक ही चीज़ को अचीव करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट टीम्स बना दी जाती हैं। और देन आता है क्वालिटी सर्कल। तो क्वालिटी सर्कल भी एक टीम होता है जहाँ पे जो मेंबर्स होते हैं वो जो ऑर्गेनाइजेशन की क्वालिटी है, जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है, उसको इंप्रूव करने के लिए जो है ये काम कर रहे होते हैं। तो उसको कहते हैं क्वालिटी सर्कल टीम। ये स्पेसिफिकली क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए बनाए जाते हैं। तो ये डिफरेंट टाइप ऑफ टीम होती है, मतलब कि पर्पज़ के हिसाब से जो भी आप समझ लें उस टाइप का टीम बन सकता है। फंक्शनल हो गया, यानी कि सेम डिपार्टमेंट से अलग अलग लेवल पर काम कर रहे हैं। क्रॉस फंक्शनल हो गया, अलग अलग डिपार्टमेंट पर काम कर रहे हैं। सेल्फ मैनेज हो गया, जो कि खुद ही डायरेक्ट करते हैं, खुद ही डिसीजन मेकिंग लेंगे, खुद ही करेंगे कि कैसे क्या करना है, कब करना है। वर्चुअल टीम जो ऑनलाइन माध्यम से जो है अपनी जो है ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव कर रहे हैं, जो भी टास्क दिया गया उसको सॉल्व करते हैं। प्रॉब्लम सॉल्विंग जो किसी स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए टीम बनाई गई होती है। मल्टी टीम जहाँ पे एक ही गोल को अचीव करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट टीम्स जो है काम कर रही होती हैं और वो सब कोऑर्डिनेट करती हैं आपस में। यानी कि दोनों तीन टीमें हैं तो तीनों अलग अलग काम किए तो ऐसा नहीं कि तीनों बात नहीं करेंगे, तीनों कोऑर्डिनेट कर रही होंगी। और आता है then quality circle. Quality circle जो कि क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए, ऑर्गेनाइजेशन में क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए, चाहे वो प्रोडक्ट हो चाहे कंज्यूमर का एक्सपीरियंस हो, उसको इंप्रूव करने के लिए जो है वो टीम बनाई गई होती है। अब बात कर लें कि team building process क्या है, यानी कि टीम बनता कैसे, क्या Process है उसका। तो team building process में सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ कि टीम बनानी क्यों है ये आइडेंटिफाई करना। तो identify the need for team building कि क्यों टीम बनाना है, ठीक है। Then define the objective and required set of skills, यानी कि क्या ऑब्जेक्टिव होगी इस टीम का, उस टीम क्या अचीव करना चाहेगी, उस टीम को क्यों बनाया जा रहा है, वो क्या अचीव करना है उसको, और उसमें उस ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करने के लिए क्या-क्या स्किल्स चाहिए होंगे मेंबर्स के, वो चीज़ आप आइडेंटिफाई करिए। Then consider the team role, यानी कि टीम के रोल क्या होंगे, टीम मेंबर्स का रोल क्या होगा, ये सारी चीज़ें आप जो उसको समझिए। Then develop a team of individual, फिर उस रोल के अकॉर्डिंग, ऑब्जेक्टिव के अकॉर्डिंग आप क्या करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट इंडिविजुअल को उस टीम में इंक्लूड करेंगे। Establish and communicate the role, जब टीम बन जाए आपकी, जैसे क्रिकेट टीम है तो ग्यारह चाहिए, तो ग्यारह का जब आपने बन गया तो उसके बाद आप उनको जो है रूल्स को बनाइए और कम्युनिकेट करिए, उनको रूल्स के बारे में बताइए कि कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें करनी है, क्या चीज़ें नहीं कर सकते हैं, और उसके बाद ऑब्जेक्टिव क्या है उनके, ये सारी चीज़ें उनको कम्युनिकेट करते हैं। देन आइडेंटिफाई इंडिविजुअल स्ट्रेंथ, यानी कि उस टीम में फिर आइडेंटिफाई करें कि किसके पास क्या है, कौन अच्छा बॉलर है, कौन अच्छा बैट्समैन है, कौन अच्छा विकेट कीपर है। तो ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पे देखनी होंगी। टीम बना लिया तो कौन, किसका फाइनेंस अच्छा है, किसका जो है मार्केटिंग अच्छा है, कौन जो है कम्युनिकेट अच्छा कर लेता है, तो ये चीज़ें जो है उसको आइडेंटिफाई कर लिया। और बी पार्ट ऑफ टीम, यानी कि आपको अपना आप भी उस टीम के मेंबर हों, जो team build कर रहा है वो भी उसका टीम मेंबर होना चाहिए, जिससे कि वो परफॉर्मेंस को मॉनिटर कर सके, मीटिंग्स जो है शेड्यूल कर सके और फिर जब टास्क कंप्लीट हो जाए तो उस टीम को डिसॉल्व भी कर सके। या फिर अगर लगता है कि टीम की परफॉर्मेंस बेकार है, यानी उसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, तो वो फिर उस टीम को डिसॉल्व भी कर सकता है। क्लियर? तो ये team building का Process होता है नॉर्मली। आप बेसिक स्टेप्स याद रखेंगे कि पहले जो है ऑब्जेक्टिव क्या है, यानी पर्पज़ क्या है, उसको आइडेंटिफाई करिए, फिर जो है ऑब्जेक्टिव को डिफाइन करके स्किल्स को सेट करिए, रोल को डिफाइन करिए, टीम इंडिविजुअल्स को डेवलप करिए, उसके बाद उनको कम्युनिकेट करिए कि रोल्स क्या हैं, रूल्स रेगुलेशंस क्या हैं, फिर इंडिविजुअल स्ट्रेंथ्स को आइडेंटिफाई करिए, उसका यूटिलाइज करिए, खुद भी टीम का मेंबर रहें और परफॉर्मेंस को मॉनिटर करें, मीटिंग्स रखें, शेड्यूल करते रहिए टाइम टू टाइम, और फिर जब टास्क कंप्लीट हो जाए तो टीम को डिसॉल्व कर दें। तो अब बात कर लें कि टकमैन का Process क्या है Team Development का। तो ये जो Group Development Stages आपने पढ़े ना, वही Tuckman model of team development है, फॉर्मिंग, स्टॉर्मिंग, नॉर्मिंग, परफॉर्मिंग और एडजर्निंग। ग्रुप फॉर्मेशन स्टेजेस, तो फाइव स्टेज होते हैं Group Development के, जो कि साइकोलॉजिस्ट ब्रूस टकमैन ने दिया था। तो ये जो ग्रुप फॉर्मेशन स्टेजेस है, साइकोलॉजिस्ट ब्रूस टकमैन थे, उन्होंने फाइव स्टेज Group Development के दिए थे, जिसमें पांच स्टेज कौन थे? Forming, norm, storming, norming, performing and adjourning. तो ये पांच स्टेजेस हम एक एक करके यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले था फॉर्मिंग। जब भी ग्रुप कोई बनता है तो यानी कि पहले से लोग एक दूसरे को नहीं जानते, बल्कि पहली बार मिलते हैं, कभी ना कभी वो पहली बार मिले होंगे और वो लोग आपस में एक दूसरे से इंट्रोड्यूस हुए होंगे, अपना नाम बताए होंगे, हम कहाँ से बिलोंग करते हैं, कहाँ से क्या करते हैं। आप स्कूल कॉलेज में जाते हैं तो इस आपके क्लास में जो भी B tech, B com, M B A, B B A जो भी कोर्स कर रहे हैं आप, तो वहाँ पे क्या है कि वहाँ पे अलग-अलग जगह से लोग आते हैं और पहली बार आप उनसे मिलते हैं, तो आप एक दूसरे से मिलते हैं, बातचीत करते हैं, तो वहाँ पे क्या है, लोगों से मिलना होता है। तो फॉर्मिंग स्टेज वही होता है कि मेंबर गेट्स इंट्रोड्यूस, अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन को शेयर करते हैं, एक दूसरे को एक्सेप्ट करना स्टार्ट करते हैं और जो है ग्रुप टास्क, यानी कि जो उनका ग्रुप टास्क होता है उसकी तरफ ध्यान देते हैं और इंट्रैक्शन जो है वो अभी लोगों के बीच में थोड़ा सा कॉशियस होता है, यानी कि एक दूसरे से अभी इतने मिले जुले होते नहीं हैं, इतनी जानकारी होती नहीं है, तो जो भी नॉर्मली इंट्रैक्शन होता है वो जो है कॉशियस, यानी बहुत ध्यानपूर्वक एक दूसरे से बातें करते हैं, शेयर करते हैं इन्फॉर्मेशन को। तो यहाँ पे भी फॉर्मिंग स्टेज है क्योंकि पहली बार यहाँ पे मिले होते हैं, इंट्रोड्यूशन नहीं होता है। फिर उसके बाद क्या होता है, फॉर्म होने के बाद स्टॉर्म आता है, यानी तूफान आता है। जब ग्रुप में एक साथ सब लोग आ गए तो उसके बाद जो है स्टॉर्मिंग आती है, यानी कि यहाँ पे अब लोग ग्रुप में अपना एक रोल पाना चाहते हैं, अपने आप को ग्रुप का लीडर बनाना चाहते हैं या फिर कोई स्पेसिफिक पोजीशन पाना चाहते हैं। तो कंपीटिंग फॉर स्टेटस, यानी कि ग्रुप में जो लोग होते हैं वो स्टेटस पाने के लिए कंपीट कर रहे होते हैं, एक दूसरे से आर्ग्यू करेंगे, स्ट्रेटजीज को लेके जो है अप्रोप्रिएट स्ट्रेटजी को लेके आर्ग्यू करेंगे कि गोल को अचीव करने के लिए क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। कोई कहेगा दूसरा स्टेज तो कोई कहेगा दूसरा मेथड, तो लोग आर्ग्यू करते हैं और जिसकी वजह से एंजाइटी, टेंशन ये सब भी होती है उस वक्त जब ग्रुप फॉर्म हो रहा होता है। तो स्टॉर्म, स्टॉर्म का मतलब क्या होता है, तूफान, यानी कि ग्रुप के मेंबर्स के बीच में तूफान आया रहता है कि एक दूसरे से लोग जो है टेंशन में होते हैं, एंग्जाइटी होती है, वो उसकी बात नहीं मान रहा तो उसकी बात नहीं मान रहा होता है, एक दूसरे से कम्पीट कर रहे होते हैं तो तूफान होता है। लेकिन स्टॉर्म जब आता है तो कभी कभी ना शांत होता है। तो स्टॉर्म के बाद क्या आता है, नॉर्मिंग, यानी कि नॉर्मल होने लगते हैं ग्रुप के मेंबर, सेटल होने लगते हैं, ग्रुप मेंबर्स स्टार्ट सेटलिंग, एक दूसरे की फीलिंग को समझते हैं, एक दूसरे को एज अ टीम मेंबर समझने लगते हैं, ग्रुप नॉर्म्स बन जाते हैं, कौन क्या करेगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पे डेवलप होने लगती हैं और कोऑपरेटिव फीलिंग जो है एक दूसरे के अंदर आने लगती है कि हाँ हम लोग एक ग्रुप मेंबर हैं, हमें ये गोल अचीव करना है, एक दूसरे से कोऑपरेट करके हमें यहाँ जाना है, ये ग्रुप के नॉर्म्स होंगे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन की तरफ बढ़ने लगता है ग्रुप। उसके बाद फिर नॉर्मल जब हो जाता है तो उसके बाद क्या होगा, बट ऑफ जाता है कि परफॉर्मेंस होगा। जब ग्रुप में लोग आएँ, एक दूसरे से मिलें, स्टॉर्म हुआ, स्टॉर्म होने के बाद नॉर्मल होने लगे लोग, ग्रुप के नॉर्म्स बनने लगे, फिर उसके बाद वो लोग परफॉर्म करने लगेंगे, यानी कि कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को इजली लोग मिलकर हैंडल करेंगे, टास्क को कंप्लीट करेंगे और फंक्शनल रोल्स जो भी होते हैं एक दूसरे के वो लोग वो परफॉर्म करेंगे। और जब उनका टास्क जिस वजह से ग्रुप बनाया गया था, ये जो ग्रुप फॉर्मल स्टेशन स्टेजेस देख रहे हैं नॉर्मली फॉर्मल Group Development के लिए होता है। तो फॉर्मल Group Development कहाँ होता है, नॉर्मली ऑर्गेनाइजेशन में ग्रुप डेवलप किया था कि कोई टास्क है उसको अचीव करने के लिए ग्रुप बनाया जाता है। तो वहाँ पे फॉर्मिंग, स्टॉर्मिंग, नॉर्मिंग, फिर परफॉर्मिंग, परफॉर्म कर लिया तो अब क्या होगा, बट ऑब्वियस बात है कि जब ग्रुप का टास्क कंप्लीट हो गया है तो वो ग्रुप क्या हो जाएगा, एडजर्न हो जाएगा। एडजर्न मीन्स कि डिजॉल्व हो जाएगा, group wrap up its work and then dissolve, यानी कि ग्रुप का सारा काम खत्म हो चुका है, जिस वजह से ग्रुप बनाया गया था वो टास्क कंप्लीट हो चुका है, अब जो है ग्रुप वो डिसॉल्व हो जाएगा, दैट इज कॉल्ड एडजर्निंग। तो यही फाइव स्टेजेस मॉडल होते हैं Group Development के या ग्रुप फॉर्मेशन स्टेजेस के, जो कि टकमैन ने दिया था। क्या था, फॉर्मिंग, यानी कि पहले ग्रुप को बनाया जाता है कि अलग-अलग डिपार्टमेंट से या फिर किसी भी डिपार्टमेंट से अलग लोगों को एक साथ एक ग्रुप बनाया जाता है, ग्रुप ए या ग्रुप बी जो भी नाम दे दिया गया। उसके बाद लोग उसमें आपस में मिलते जुलते हैं, एक दूसरे से सहमत जताते हैं, एक दूसरे से असहमत भी होंगे, टेंशन होगा, एंग्जाइटी होगा, एक दूसरे की बात को काटेंगे, यानी स्टॉर्मिंग होगा। स्टॉर्मिंग के बाद फिर एक दूसरे लोग समझने लगेंगे, ग्रुप का नॉर्म बनने लगेगा, एक जो है दूसरे को कॉपरेट करने लगेंगे, सबको समझ में आ जाएगा कि हमें ये ग्रुप गोल अचीव करना है, और उसके बाद वो परफॉर्म करेंगे, ग्रुप का गोल अचीव करेंगे। जब ग्रुप का गोल अचीव हो जाता है तो वो ग्रुप ओवर हो जाता है, ग्रुप जो है एडजर्न हो जाता है, यानी कि डिसॉल्व हो जाता है। यही ग्रुप फॉर्मेशन के स्टेजेस हैं। Wish you all the best, keep watching.